छोटे से एरो बटन पे यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और कुछ ही सेकंड्स के अंदर यहाँ पे वो एनालाइज करेगा इस पैराग्राफ को और उसमें से समरी निकाल लेगा। तो जैसे मैंने पैराग्राफ सिलेक्ट किया, ये ट्रांसलेशन यहाँ पे चालू हो गया और कुछ ही सेकंड्स के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं Translate करके भी बता रहा है, राइट। दोस्तों अगर आप एक स्टूडेंट हो तो जाहिर सी बात है आप अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड ई बुक पढ़ते होंगे, लेकिन कई बार होता क्या है, हमारे ई बुक के अंदर कोई टॉपिक इतने बड़े पैराग्राफ में एक्सप्लेन किया होता है कि उसे पढ़ने का हमारा मन नहीं करता है। तो अगर हम इस बड़े पैराग्राफ को Summarize कर दे, उसके की पॉइंट निकाल दे, तो भाई पढ़ने का मन करेगा। और ये Summarize और की पॉइंट निकालने के लिए आज की वीडियो में मैं आपको एक टूल बताने वाला हूँ। इतना ही नहीं, इस एआई टूल की मदद से आप अपने पैराग्राफ का एक्सप्लेनेशन भी ले सकते हैं। अगर आप एक फ्रीलांसर है तो आप इस पैराग्राफ को रीराइट कर सकते हैं एज अ ब्लॉगिंग, अपने कोई भी कंटेंट को रीराइट करके यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ, या फिर आप अपने पैराग्राफ को Translate करना चाहते हैं अलग अलग लैंग्वेजेस में, तो वो भी आप कर सकते हैं एआई टूल की मदद से। बेसिकली एक सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर एआई टूल अभी इंट्रोड्यूस हो गया है, जिसका नाम है wondershare PDF element, जिसमें आपको ऐसे अलग अलग AI tools मिलेंगे जिसकी मदद से आप अपने काम को बूस्ट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट हो, फ्रीलांसर हो या फिर आप जॉब सीकर हो, तो आपको ये टूल ज़रूर पता होना चाहिए। तो इसीलिए मैं ये टूल लेके आया हूँ। चलिए देखते हैं भाई ये एआई टूल PDF के ऊपर कैसे काम करेगा। PDF को तो एडिट करता ही करता है, क्योंकि ये PDF Element है। PDF को एडिट करेगा, कॉम्प्रेस करेगा, PDF को वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट में कन्वर्ट तो करेगा ही करेगा, साथ ही में ये करने वाला है आपके लिए बहुत सारे एआई काम, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, आपकी पैराग्राफ को एक्सप्लेन करेगा, Summarize करेगा, Translate करेगा, ढेर सारी चीज़ें। आइए प्रैक्टिकली देखते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। Let's begin. तो दोस्तों wondershare PDF element आपको डाउनलोड इंस्टॉल करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए, वहां पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का वेब पेज ओपन होगा जिसमें फ्री डाउनलोड बटन आपको मिलेगा। यहाँ पे क्लिक कीजिए, फ्री डाउनलोड कीजिए और जैसे ये डाउनलोड हो जाता है उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप इसे इंस्टॉल कीजिए। अब इंस्टॉल और रन करने के बाद आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस आ जाएगा, जहां पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा edit PDF, convert PDF, OCR PDF, combine PDF, batch PDF, compress PDF, ढेर सारे और भी ऑप्शन है। फिलहाल तो मैं आपको इसके एआई tools के बारे में पहले बताऊंगा, फिर हम PDF एडिट करना भी सीखेंगे, कन्वर्ट भी करना सीखेंगे। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे एक PDF ओपन करेंगे और उसके ऊपर कुछ AI tools का अप्लाई करके देखेंगे। यहाँ पे आपको ओपन PDF ऑप्शन दिखाई दे रहा है। उसके अलावा रिसेंटली अगर आपने कोई PDF एक्सेस की तो यहाँ पे भी दिखाई देगा। जैसे ये कंप्यूटर रैम इंफो एक है, स्किल कोर्स एक है, तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ। सपोज ये PDF को मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये PDF यहाँ पे ओपन हो चुकी है और इसमें दो पेजेस है। अब इस PDF के अंदर कुछ चीज़ें मुझे करनी है जो मैं यहाँ पे दिखाऊंगा। राइट साइड में आपको एक साइड बार दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एआई साइड बार, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक साइड पैनल आ चुका है जिसमें आप इस PDF को Summarize कर सकते हैं, रीराइट कर सकते हैं, प्रूफ अहेड कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें। तो सबसे पहले मैं क्या करना चाहता हूँ, इस PDF में जो ये पैराग्राफ दिखाई दे रहा है मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और इस पैराग्राफ की समरी निकालना चाहता हूँ। तो एक तो काम आप ये कर सकते हैं, आप इसे सेलेक्ट करके यहाँ पे जाकर Summarize कर सकते हैं। ये देखिए एआई और यहाँ पे Summarize ऑप्शन है, या फिर अगर आपने इसे सेलेक्ट किया है और ये साइड बार ओपन करके रखा है तो यहाँ पे Summarize पे क्लिक कीजिए। जैसे आप Summarize पे क्लिक करोगे इस पैराग्राफ के आगे हैश Summarize ऐड हो जाएगा और नीचे आपको पैराग्राफ दिखाई देगा और उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है इस छोटे से एरो बटन पे, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, ये सेंड हो जाएगा और ये समरी निकालना चालू करेगा। और कुछ ही सेकंड्स के अंदर यहाँ पे वो एनालाइज करेगा इस पैराग्राफ को और उसमें से समरी निकाल लेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इजीली समरी यहाँ पे आप इस पैराग्राफ से निकाल सकते हैं। कितना भी बड़ा पैराग्राफ हो उसका समरी आप यहाँ पे ले सकते हैं। बेसिकली ये की पॉइंट के साथ उसने समरी भी दी है और साथ में इस पैराग्राफ को छोटा सा करके भी समरी दिया। तो दो टाइप का समरी आपको मिल रहा है। यहाँ पे भी आपको एक समरी मिल रहा है और साथ में की पॉइंट के साथ उसने समरी दिया है। तो आप इन दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, राइट। अब मैं चाहता हूँ भाई ये तो ठीक है, मैंने यहाँ पे एक पैराग्राफ लिखा है ये, राइट, ये पैराग्राफ को मुझे रीराइट करना है तो मैं इसे सेलेक्ट करूंगा, यहाँ पे जाकर भी रीराइट कर सकता हूँ और रीराइट बटन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखिए रीराइट ऐड हो रहा है एंड रीराइट, मतलब ये जो पैराग्राफ है इसको अलग फिर से लिखा जाए, भाई इंफॉर्मेशन वही रहेगी बट अलग तरीके से यहाँ पे प्रेजेंट होगा। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे जो दिखाई दे रहा था वो पैराग्राफ का कंटेंट यहाँ पे उसने अलग तरीके से लिखा है। जो बेसिकली कंटेंट इसके अंदर है वही कंटेंट रहेंगे बट अलग तरीके से रीराइट फिर से लिखा गया है, राइट। तो अगर आपको कोई ऐसे ब्लॉग की इंफॉर्मेशन है जो लगती है कि भाई वो ब्लॉग की इंफॉर्मेशन आपने कहीं से कॉपी पेस्ट की तो उसे रीराइट करवाना है तो आप रीराइट करवा सकते हैं इस एआई टूल की मदद से, है ना। इंटरेस्टिंग गाइज। तो यहाँ पे कंटेंट क्रिएशन का काम हो रहा है फ्रीलांसर के लिए, यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए भी बेनिफिट हो रहा है कि स्टूडेंट्स अपने बड़े बड़े पैराग्राफ की समरी यहाँ पे आसानी से निकाल सकते हैं। और ये समरी रीराइट तो हो गया, लेकिन इसके अलावा आप PDF को सवाल भी पूछ सकते हैं। तो मैं काम करता हूँ, दूसरा यहाँ पे एक PDF ओपन करता हूँ। तो अब मैंने यहाँ पे एक और PDF ओपन की है। अब यहाँ पे मान लो कि आपके 20 50 100 पेजेस होंगे और उसमें कुछ चीज़ ढूंढनी, जैसे एग्जांपल ले लो, यहाँ पे एक लाइन है आपको दिखाई दे रही है, we have completed 2 million subscriber on our main YouTube channel learn more, right. तो मुझे ये जानना है बेसिकली, अब ये तो मैंने पढ़ लिया यहाँ पे, ठीक है, लेकिन मुझे यहाँ पे चैनल की लिस्ट भी दिखाई दे रही है, तो मुझे जानना है लर्न मोर के सब्सक्राइबर कितने, जो कि यहाँ पे कहीं ना कहीं पे पैराग्राफ में मेंशन है। अब मुझे PDF रीड नहीं करनी है, सो मैं यहाँ पे ए आई साइड बार में करूँगा क्या, यहाँ पे Ask PDF पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे दिखाई दे रहा है Ask PDF और यहाँ पे आस्क मी एनीथिंग। तो मैं इसे पूछूंगा कि भाई total subscriber of learn more. मैंने सिंपल सा सवाल लिख दिया, how many subscribers of learn more आप लिख सकते हैं, या फिर total subscribers of learn more, और यहाँ पे क्लिक कीजिए।
तो यहाँ पे कुछ ही सेकेंड्स में वो बताएगा कि भाई यहाँ पे total subscribers of learn more, वो अपने PDF को रीड करेगा और उसमें जहाँ पे भी जवाब है वो दिखाई देगा, राइट। टू मिलियन उसने बताया, इस PDF में से आंसर उसने दे दिया, राइट। अब यहाँ पे बेसिकली पहले वाली PDF मैंने इसलिए नहीं ली क्योंकि व्हाट इज़ रैम बेसिकली ये आंसर तो जनरल है, वो अपने एआई टूल से भी जनरेट करके दे सकता है, लेकिन मैं PDF से आंसर चाहता था इसलिए मैंने ये PDF ली और जिसमें मैंने कहीं पे तो लिखा है two million subscribers of learn more, तो मैंने उसे सवाल पूछा बस सिंपल सा और उसने जवाब दिया। आज PDF ये भी इंटरेस्टिंग चीज़ है। इसके अलावा एआई टूल की मदद से आप Translate भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं एक Translate का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, Translate बटन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आप पैराग्राफ सिलेक्ट कीजिए। ये मैंने पैराग्राफ सिलेक्ट कर लिया है और जैसे ही मैं पैराग्राफ सिलेक्ट करूंगा ऊपर आप इंग्लिश टू हिंदी जो भी लैंग्वेज है उसमें पहले सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने पहले ही लैंग्वेज सिलेक्ट करके रखा है। तो जैसे मैंने पैराग्राफ सिलेक्ट किया ये ट्रांसलेशन यहाँ पे चालू हो गया है और कुछ ही सेकंड्स के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं Translate करके भी बता रहा है, राइट। सारी की सारी जो इंग्लिश में लिखा है वो हिंदी में आ चुका है। And now you can copy the result, right. यहाँ पे कॉपी रिजल्ट पे क्लिक करके आप वर्ड में चाहिए कहीं पे भी आप डाल सकते हैं इस, राइट। तो इसके अलावा और ढेर सारे और भी टूल है, जैसे कि आप इस पैराग्राफ को एक्सप्लेन करना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें टूल बार में आपको एक्सप्लेन ऑप्शन मिल रहा है, प्रूफ अहेड है, पैराग्राफ को आप करेक्ट कर सकते हैं, रीराइट तो मैंने आपको बताया, ए आई रिटर्न डिटेक्ट भी यहाँ पे मिल रहा है। तो ढेर सारे ए आई टूल है इस पर्टिकुलर PDF Element के अंदर। इसके अलावा ये PDF Element आपको PDF को एडिट करने में बहुत हेल्प करता है, PDF में एनोटेशन करने में हेल्प करता है। जैसे इस PDF में मुझे कुछ भी एडिट करना है, मैं एडिट टैब में जाऊंगा और मुझे नया टेक्स्ट ऐड करना है तो मैं यहाँ पे ऐड टेक्स्ट पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे मुझे टाइटल ऐड करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा और लिखना चालू करूंगा। तो मैंने यहाँ पे कुछ टाइटल टाइप कर दिया इस तरह से, राइट। इसे आप फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं, इसे आप सिलेक्ट कीजिए, राइट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्मेटिंग टूल भी आ जाता है जिससे आप फॉर्मेटिंग इसे कर सकते हैं और इसे इस पर्टिकुलर टेक्स्ट बॉक्स को आप जहाँ पे चाहिए वहाँ पे रख सकते हैं। तो PDF में नए कंटेंट आप ऐड कर सकते हैं, एग्जिस्टिंग कंटेंट को आप इजीली डिलीट कर सकते हैं। जैसे ये वाला पूरा का पूरा पैराग्राफ मुझे नहीं चाहिए तो मैं इसे सिलेक्ट करके डिलीट कर सकता हूँ, सिलेक्ट करके मैं इसे डिलीट कर सकता हूँ। इसमें मैं कुछ फॉर्मेटिंग ऐड करना चाहता हूँ तो मैं फॉर्मेटिंग कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं इमेज ऐड कर सकता हूँ, लिंक ऐड कर सकता हूँ, वाटरमार्क इवन मैं ऐड कर सकता हूँ। अगर मुझे वाटरमार्क ऐड करना है तो मैं यहाँ पे ऐड वाटरमार्क पे जाऊँगा। वाटरमार्क के अंदर आप टेक्स्ट वाटरमार्क ऐड कर सकते हैं, आप फाइल भी ऐड कर सकते हैं। तो फाइल में मैं फाइल सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो फाइल में कोई भी एक इमेज आप सिलेक्ट कर लो जो भी आपके पास है। जैसे मेरे पास स्किल कोर्स जो हमारा ब्रांड है उसी का यहाँ पे इमेज है। इस इमेज को यहाँ पे लेने के बाद आप इसे कैसे रखना चाहते हैं, रोटेट रखना चाहते हैं, नहीं रखना चाहते, ये देखिए रोटेट करना है, ऑप्शंस बहुत सारे हैं। पेज के ऊपर कैसा रहना चाहिए, फिफ्टी परसेंटेज, फोर्टी नाइन और छोटा करना है, यहाँ पे सारी चीज़ें आपको ऑप्शन मिल रहा है कि भाई कितना छोटा करना है। उसके अलावा उसकी पोजीशन कहाँ पे रखनी है आपको, आप यहाँ पे टॉप में रख सकते हैं, दोबारा चाहिए सेंटर में लेना है तो सेंटर में ले सकते हैं, जहाँ पे भी रखना है आप यहाँ पे रख सकते हैं। ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है, आप उनके साथ कर सकते हैं। एंड अप्लाई बटन पे क्लिक करते ऐड होता है। नीचे स्क्रॉल करके आप इसका ट्रांसपेरेंसी भी सेट कर सकते हैं कि भाई कितना ट्रांसपेरेंट रखना है, क्योंकि इसको ट्रांसपेरेंट नहीं रखेंगे तो टेक्स्ट दिखाई नहीं देगा। इस तरह से ओपेसिटी डाउन कर लो इसका, राइट, बराबर। और थोड़ा सा इसको टॉप लेफ्ट कॉर्नर में यहाँ पे रखना है या फिर राइट में रख देते, चलो ठीक है। एंड अगेन अप्लाई बटन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाटरमार्क आ चुका है। सो ये वाटरमार्क भी ऐड करना यहाँ पे बहुत आसान है।
इवन आप बैकग्राउंड ऐड कर सकते हैं, हेडर एंड फुटर ऐड कर सकते हैं। आप कमेंट में जाकर यहाँ पे इसको हाईलाइट कर सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे हाईलाइटर यूज़ करके कुछ कंटेंट हाईलाइट करने तो हाईलाइटर ले लो और हाईलाइटर लेके आप इसे हाईलाइट कर सकते हैं। देखिए राइट, बहुत ही आसान है। हाईलाइट करो या फिर आप यहाँ पे पेंसिल लेके इस पर्टिकुलर टेक्स्ट को इस तरह से मार्क करना चाहते हैं, मार्क कीजिए एंड ढेर सारे एनोटेशंस आप यहाँ से कर सकते हैं कमेंट के अंदर से। अगेन ये पीडीएफ फाइल कन्वर्ट करना चाहते हैं आप कन्वर्ट कर सकते हैं to Word file, to Excel file, to PPT file. बस यहाँ पे आपको क्लिक करना है, भाई वर्ड में मुझे चाहिए इस पीडीएफ को तो मैं वर्ड में क्लिक करूंगा, वर्ड में कन्वर्ट होगी। Even we can convert into the image, to text में कन्वर्ट करना है पीडीएफ को तो भी कर सकते हैं। और बैच कन्वर्ट भी ऑप्शन दिया गया है जिसकी मदद से आप यहाँ पे मल्टीपल पीडीएफ एक साथ कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके अलावा ढेर सारे और भी टूल्स आपको मिलेंगे जो कि टूल्स में जाकर यहाँ पे आप पीडीएफ को कॉम्प्रेस कर सकते हैं, कंबाइन कर सकते हैं पीडीएफ को मल्टीपल, या कंपेयर भी कर सकते हैं। इसके अलावा हमें पीडीएफ में कभी प्रोटेक्ट करना पड़ता है या पीडीएफ में सिग्नेचर ऐड करना पड़ता है, तो प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे इनक्रिप्ट ऑप्शन है जहाँ पे जाकर आप अपने पीडीएफ को पासवर्ड सेट कर सकते हैं और पासवर्ड की परमिशंस वगैरह दे सकते हो। इसके अलावा आप अपने डॉक्यूमेंट पे साइन भी यहाँ से कर सकते हैं। साइन डॉक्यूमेंट, मैनेज सिग्नेचर, सारे ऑप्शन है। साइन डॉक्यूमेंट पे क्लिक करो, एक यूनिक साइन आईडी यहाँ पे जनरेट होगा जब आप यहाँ पे इसे ऐड करोगे तो यूनिक साइन आईडी के साथ यहाँ पे डिजिटल सिग्नेचर्स भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो ऐसे ढेर सारे टूल्स यहाँ पे आपको मिल रहे हैं, बस आपको जाकर यहाँ पे टूल्स का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के लिए आपको कन्वर्ट टू वर्ड करके दिखाता हूँ। कन्वर्ट टू वर्ड पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे वो बता रहा है कि भाई आउटपुट फॉर्मेट इस तरह से यहाँ पे जाएगा, सेटिंग्स और कुछ फाइल का नाम बदलना है तो आप बदल सकते हैं। और ये फोल्डर बोल रहा है कि भाई इस फोल्डर में जाके सेव होगा, नो प्रॉब्लम। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, ये कन्वर्ट हो चुका है, क्या बात है। ओपन फोल्डर करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पहले भी कन्वर्ट किया है और यहाँ पे ये फाइल कन्वर्ट हो चुकी है। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा पूरा वर्ड में ये डॉक्यूमेंट आ चुका है and you can literally edit this particular PDF inside the Word again. तो इतने सारे ऑप्शंस यहाँ पे दे रहा है AI Feature के साथ। ये है wondershare PDF element गाइड्स। तो दोस्तों कैसे लगा आपको ये नया wondershare PDF element? बेसिकली ये PDF editor के साथ साथ आपको AI फीचर्स भी दे रहा है। तो अच्छा लगा है तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी, अभी क्लिक कीजिए और डाउनलोड करके इसका आनंद उठा लीजिए। फिलहाल तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, लेकिन चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.